दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दिल्ली में योगी का प्रचार, केजरीवाल पर बोले जो सुधरता नहीं उसे कहते हैं लतखोर। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अरविंद केजरीवाल पर सीधा निशाना साधते उन्होंने कहा है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अपने आप में अजूबे हैं, वे हर मुद्दे पर धरने पर बैठ जाते हैं। किसी मुख्यमंत्री को शोभा देता है क्या? जो व्यक्ति सुधरता नहीं उसे लतखोर कहते हैं और आप लोग आजकल देख ही रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, योगी ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी किसी भी राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलते हैं तो उसे श्रीमद् भगवत गीता भेंट करते हैं, क्योंकि ये हमारी विरासत है, हमारी पहचान। योगी ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी किसी भी राष्ट्रीय अध्यक्ष से मिलते हैं तो श्रीमद् भगवत गीता भेंट करते हैं, क्योंकि ये हमारी विरासत है, हमारी पहचान है। योगी ने कहा कि हम कैसी दिल्ली चाहते हैं, जिस दिल्ली में बार बार विस्फोट होते हैं वहां पिछले पांच वर्षों में मोदी जी की सुरक्षा ने कोई भी दुर्घटना नहीं हुई। केजरीवाल पर हमला करते हुए योगी ने कहा है कि दिल्ली में जब भी कोई नई योजना बनती है, कोई नया प्रोजेक्ट आता है तो केजरीवाल जी धरने पर बैठ जाते हैं, उन्हें विकास से कोई मतलब ही नहीं रहता है। केंद्र में जब गैस कनेक्शन दिया तो घर दिया, शौचालय दिया, मुद्रा लोन दिया, तो किसी की जाति और धर्म को देखकर नहीं दिया। सभी योजनाओं का लाभ सभी को समान रूप से मिला, इसीलिए सभी वोट भी इसी सबके ऊपर उठकर। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बीस रुपए से खोले सेविंग अकाउंट, मिलियन बैलेंस पचास रुपए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप bank में ज्यादा राशि से खाता खुलवाएंगे और अधिक राशि मिलियन बैलेंस के लिए आप परेशान हैं तो आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी है। आप bank से ज्यादा राशि में खाते खुलवाएं और अधिक राशि मिलियन बैलेंस के लिए रखने के लिए परेशान है तो आपके लिए बहुत ज्यादा खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, अब पोस्ट ऑफिस में डाक भेजने के साथ साथ बैंकिंग सुविधाएं भी दे रहा है। पोस्ट ऑफिस के लोगों को सेविंग अकाउंट खोलने की सुविधाएं भी दे रहा है। इसका सेविंग अकाउंट सिर्फ बीस रुपए से खुल जाता है, जो bank में चार्जेस के हिसाब से बहुत ही कम है। इस अकाउंट में मिलियन बैलेंस सिर्फ पचास रुपए रखना होता है। पोस्ट ऑफिस का सेविंग अकाउंट बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे कि bank अकाउंट की तरह होता है। पोस्ट ऑफिस में सेविंग अकाउंट के साथ एटीएम और चेक बुक की सुविधाएं भी होती है। साथ ही इस अकाउंट में चार फीसदी ब्याज भी मिलता है। वहीं दूसरी तरफ सेविंग अकाउंट का न्यूनतम पांच सौ रुपया खोला जा सकता है। इसके खाते के साथ ही चेकबुक सहित एटीएम की सुविधाएं भी आपको दी जाएगी। इस खाते के बाद न्यूनतम पांच सौ रुपए का तक बैलेंस रखना जरूरी होगा। आपको बता दें कि विभागीय अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि ऑफिस सर्विसेज अकाउंट में मिलने वाला दस हजार रुपए का जो ब्याज होगा वो पूरा टैक्स फ्री होगा। यह सर्विस अकाउंट देश के किसी भी पोस्ट ऑफिस में ट्रांसफर करवाया जा सकता है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है सुषमा स्वराज का ममता बनर्जी को जवाब, दुश्मनी जमकर करो लेकिन ये गुंजाइश रहे। जी हाँ दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता सुषमा स्वराज ने ट्वीट कर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी और तृणमूल कांग्रेस सुप्रीमो ममता बनर्जी पर निशाना साधा। सुषमा स्वराज ने एक तरफ प्रियंका गांधी को मनमोहन सिंह सरकार की याद दिलाई तो कहा राहुल गांधी को कैसे अध्यादेश फाड़ दिया, और दूसरी तरफ ममता बनर्जी को बरीस बद्र का एक शेर याद दिलाया जो राजनीति के दोस्ती और दुश्मनी की बात करते हैं। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी को संबोधित करते हुए उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि प्रियंका जी, आज आपने अहंकार की बात की, मैं आपको याद दिलाती हूं कि अहंकार की पराकाष्ठा को उस दिन हुई थी जिस दिन राहुल गांधी ने अपने ही प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह का अपमान करते हुए राष्ट्रपति के द्वारा जारी अध्यादेश को फाड़ दिया था। और कौन इसको सुन रहा है। दूसरी तरफ सुषमा स्वराज ने ममता बनर्जी पर ट्वीट करके कहा है कि ममता जी, आज आपने सारी हदें पार कर दी, आप प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और मोदी जी देश के प्रधानमंत्री, कल आपको उन्हीं से बात करनी है, इसीलिए बरीस बद्र का यह शेर याद दिलाती हूं, दुश्मनी जम कर करो लेकिन ये गुंजाइश रहे जब कभी भी हम दोस्त हों जाए तो दुश्मनी न।
न हो।
प्रियंका ने प्रधानमंत्री मोदी और अपने पिता राजीव गांधी को भ्रष्टाचार नंबर एक कहे जाने पर किया। प्रियंका गांधी ने कहा है कि देश ने अहंकार को कभी माफ नहीं किया है। ऐसा अहंकार दुर्योधन में भी था। जब भगवान कृष्ण उसे समझाने के लिए गए तो उन्होंने भी दुर्योधन से बंधक बनाने की कोशिश की। दिनकर की पंक्ति याद दिलाती हूं, जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है बोफोर्स याचिकाकर्ता और 2014 में सोनिया गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे बीजेपी के पूर्व नेता प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ प्रचार में उतरे। जी हाँ दोस्तों, रायबरेली लोकसभा सीट पर बीजेपी के टिकट पर सोनिया गांधी के खिलाफ 2014 का चुनाव लड़ रहे बीजेपी के पूर्व नेता अजय अग्रवाल ने राजीव गांधी के खिलाफ प्रधानमंत्री मोदी के बारे में कहा है। उन, उसने कहा है कि बोफोर्स मामले में पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के खिलाफ कोई भी आरोप कभी साबित नहीं हुआ है और क्लीन चिट दी गई है। उसने दावा किया है कि उन्होंने 14 साल तक हिंदुओं बंधुओं के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिकाकर्ता के रूप में बोफोर्स मामले का प्रतिनिधित्व किया और इस मामले में भी उनके बारीकी से पूरी जानकारी है। वाराणसी में कांग्रेस के उम्मीदवार अजय राय के साथ बातचीत करते हुए उसने कहा कि वह प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ अभियान चलाने के लिए यहाँ डेरा डाले हुए हैं। उन्होंने कांग्रेस को मोदी की ओर से इस आम चुनाव में दो बाकी चरण राजीव गांधी के नाम पर चुनाव न लड़ने की निंदा की है और प्रधानमंत्री मोदी पर चुनाव फायदे के लिए पाकिस्तान को युद्ध के लिए उकसाने का आरोप लगाया है। अग्रवाल ने पूर्व कांग्रेस नेता और अब भाजपा नेता एवं जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक पर एक ऑडियो क्लिप जारी किया है। इसमें वह कहते हैं कि राजीव गांधी भ्रष्ट और लालची नहीं थे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, नामांकन रद्द मामले में तेज बहादुर यादव की याचिका पर आज सुनवाई करेगा सुप्रीम कोर्ट। जी हां दोस्तों, वाराणसी लोकसभा सीट से नामांकन रद्द करने पर निर्वाचन आयोग के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने पर तेज बहादुर की याचिका पर आज सुनवाई होगी। दरअसल आपको बता दें कि सीमा सुरक्षा बल के बर्खास्त जवान तेज बहादुर यादव ने उच्च न्यायालय में रुख कर वाराणसी से उनका नामांकन खारिज करने के निर्वाचन आयोग से फैसले की चुनौती दी थी। उन्होंने कहा था कि प्रधानमंत्री मोदी की जीत सुनिश्चित करने के लिए मनसा से उसने नामांकन पत्र रद्द करवाया है। आपको बता दें कि वाराणसी के निर्वाचन अधिकारी ने एक मई को तेज बहादुर का नामांकन पत्र खारिज किया था। निर्वाचन अधिकारी ने कहा था कि यादव प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने में विफल रहे, क्योंकि जनप्रतिनिधि अधिनियम के तहत उसे इस आयास का प्रमाण पत्र देना आवश्यक था कि उसे भ्रष्टाचार या राज्य के प्रति निष्ठाहीनता के लिए बर्खास्त नहीं किया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, लोकसभा चुनाव के बाद राष्ट्रपति से गुहार लगाने की योजना में है विपक्ष, जाने क्या होगी आखिरी रणनीति। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव के पूरे होने के अभी दो चरण बाकी है, मगर विपक्षी पार्टियों ने अभी से सरकार बनाने के लिए एक वैकल्पिक राजनीति तैयार कर रही है। सूत्रों से माने तो लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद विपक्षी पार्टियां राष्ट्रपति से मिलने की योजना बना रही है। विपक्ष की योजना है कि वह लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद राष्ट्रपति से मिलेगा और इस बात के लिए राजी करने की कोशिश करेगा कि अगर खंडित राजनेता मतलब पूर्ण बहुमत नहीं मिला तो वे सबसे बड़े दल यानी सिंगल लेजिस्लेटिव असेंबली के सरकार बनाने के लिए आमंत्रण न करें। जी हां दोस्तों, केंद्र में बीजेपी की सरकार पर विरोध कर रहे 21 राजनीतिक दल पर समर्थक पर हस्ताक्षर करने के लिए योजना बना रहे हैं। उसका कहना है कि लोकसभा चुनाव के परिणाम आने के बाद वैकल्पिक सरकार के गठन के लिए राष्ट्रपति के विपक्ष पार्टियों के समर्थन को पत्र देने की तैयारी होगी। सूत्रों का कहना है कि इस असमान कदम का कारण यह सुनिश्चित करना है ताकि राष्ट्रपति चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी किसी सिंगल पार्टी को क्षेत्रीय दलों और गठबंधन को तोड़ने का प्रयास करने का मौका न मिले। यह कदम क्षेत्रीय दलों के फूट पड़ने के रोकने की बात है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में पांच सौ चौवन निर्वाचित सदस्य होते हैं, जिसमें बहुमत के लिए दो सौ चौवन सांसदों की जरूरी होती है। 2014 में लोकसभा चुनाव में भाजपा को दो सौ बिरासी सीटों के साथ बहुमत हासिल हुआ था। वहीं एनडीए के संयुक्त ताकत के लिए 336 सीटें मिली थी। आपको बता दें कि साल उन्नीस में राष्ट्रपति के आर नारायणन के सरकार बनने से पहले सदन में विश्वास मत हासिल करने से पहले अटल बिहारी वाजपेयी को समर्थन पत्र प्रस्तुत करने के लिए कहा गया था। उस वक्त बीजेपी के पास 178 सीटें थी और गठबंधन के पास दो सौ चौवन सदस्य थे। बाहरी समर्थन से किसी तरह अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार बन गई, मगर 20 महीने के बाद सरकार गिर गई जब वह एक मत में विश्वास हार गई। आपको बता दें कि पिछले पांच वर्षों में मणिपुर, गोवा जैसे राज्यों में सरकार गठन का बहुत विवाद हुआ है और हाल ही में कर्नाटक में ऐसा नजर देखने को मिला। कर्नाटक में बीजेपी ने भाजपा के तब विरोध किया जब चुनाव के बाद कांग्रेस ने एचडी कुमारस्वामी के जनता दल सेक्युलर के साथ गठबंधन किया था। अंतिम समय तक राज्य भाजपा प्रमुख वीएस येदियुरप्पा ने जोर देकर के कहा पार्टी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रण करना चाहिए था और यह विधानसभा के फर्श पर बहुमत हासिल करेगी, मगर बाद में भाजपा द्वारा विधायकों की खरीद फरोख्त के आरोप के बीच पहल को रोक दिया गया। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के लिए जबकि कोई औपचारिक गठबंधन नहीं हुआ, बावजूद इसके 21 पार्टियां बीजेपी में शामिल करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर एक साथ है। इसके अलावा गैर भाजपाई और गैर कांग्रेस वाले तीन मोर्चों के गठबंधन की संकेत है। इसके लिए तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर अन्य क्षेत्रीय दलों के नेताओं को लगातार मुलाकात कर रहे हैं। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव का आखिरी चरण के वोटिंग 19 मई को होगी और 23 मई को इसकी गिनती होनी है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है नवजोत सिंह सिद्धू का जोरदार हमला, बोले प्रधानमंत्री मोदी पकोड़ा और भगोड़ा स्कीम के लिए जाने जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस के नेता नवजोत सिंह सिद्धू ने प्रधानमंत्री मोदी पर जोरदार हमला बोला है। उसने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी हमेशा सवालों से भागते हैं और उसी की वजह से वो जाने जाएंगे। क्रिकेटर से राजनेता बने नवजोत सिंह सिद्धू ने लगातार तीन साल पहले बीजेपी से कांग्रेस में शामिल हुए थे और इस समय वे बीजेपी के कट्टर आलोचकों में से एक हैं। नवजोत सिंह सिद्धू ने बातचीत करते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी दो योजनाओं के लिए जाने जाएंगे, एक युवा के लिए पकौड़ा स्कीम और दूसरा भगोड़ा स्कीम। प्रधानमंत्री मोदी पर व्यक्तिगत हमलों के पीछे सप्ताह चुनावी आयोग ने उसे नोटिस भी मिल चुका है। नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा है कि केवल सत्ता में मौजूद लोग ही जवाबदेह हैं और उनसे ही सवाल पूछे जाते हैं। जो सत्ता में नहीं है वे सवाल के जवाब नहीं दे सकते क्योंकि वे फैसले नहीं ले सकते हैं। लेकिन यहाँ हर बार सरकार ही सवाल पूछती है। हर चुनाव में भाजपा का ध्यान राष्ट्रवाद और राष्ट्रीय सुरक्षा पर केंद्रित है। इस सवाल के जवाब में उन्होंने कहा है कि सरकार लोगों का ध्यान मुद्दों से भटकाने की कोशिश कर रही है। नवजोत सिंह सिद्धू ने पार्टी के बार बार दावा करती है कि भाजपा उस सभी मुद्दों से बच रही है जो व्यापारी रोजगार से शुरू हुई आम आदमी की चिंता करती है। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी भी अपनी चुनावी रैलियों में अक्सर राफेल सौदे के कथित भ्रष्टाचार को लेकर के प्रधानमंत्री मोदी पर हमला बोलते हैं और उन्हें बहस करने की चुनौती देते हैं। नवजोत सिंह सिद्धू ने प्रधानमंत्री मोदी पर हमला करते हुए कहा है कि अब प्रधानमंत्री नहीं बल्कि प्रचार मंत्री हैं। उन्होंने प्रचार के लिए लगभग छह हजार करोड़ खर्च किए हैं।